ये झुंझुना महिलाओं को इसलिए पकड़ाया जा रहा है कि जैसे डूबते को तिनके का सहारा है, वैसे मोदी जी को कहीं ना कहीं महिला आरक्षण का सहारा या महिलाओं का थोड़ा बहुत सहारा मिल जाए तो डूबती नैया शायद पार लग जाएगी। ऐसा कि कहते हैं कि काट की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, अडानी स्कैम होता है, बीस हजार करोड़ पर सवाल पूछा जाता है, तो आप ये इंडिया और भारत की लड़ाई करने लगते हैं। मतलब अगर भारत माँ को एक नाम से नहीं दूसरे नाम से बुलाया जाएगा तो क्या माँ का महत्व जीवन में कम हो सकता है? जैसे कहा था कि बुलेट ट्रेन चलने लगेगी, जैसे कहा था कि चालीस रुपए का पेट्रोल और डीजल हो जाएगा, और जैसे कहा था कि रुपया और डॉलर समान हो जाएगा। तो केवल एक चुनावी जुमला, एक फरेब, एक पाखंड, एक झूठ के रूप में महिला आरक्षण बिल को गया है। और मैं तो हमेशा कहती हूं कि मोदी रीति सदा चली आई, जो कह जाएं वो कभी ना निभाई। तो आज जो बड़ा प्रश्न मैं पूछना चाहती हूं वो ये है कि अगर पिछले आठ नौ साल से महिला आरक्षण पर एक शब्द आपने नहीं बोला, जो आपका खुद चुनावी वादा था, और अब आप एक ऐसा बिल लेकर आए हैं जो कि अगले सोलह साल तक क्रियान्वित ही नहीं हो सकता, तो ये विशेष सत्र बुलाने की क्या आवश्यकता थी? देश के हर प्रदेश की राजधानी में आज महिला आरक्षण बिल के नाम पर क्या सियासत हो रही है, क्या मजाक उड़ाया जा रहा है महिलाओं की संवेदनाओं का, और किस तरह से दो शर्तें लगाकर महिला आरक्षण बिल को दो हज़ार उनतालीस तक के लिए टाल दिया गया है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। पर मैं आज की बात शुरू करना चाहती हूँ कुछ पंक्तियों के साथ जो इस देश की नारियों को, महिलाओं को समर्पित हैं। साहस है पहचान जिसकी, साहस है पहचान जिसकी, मुश्किलों से जो ना हारी है, शक्ति का स्वरूप है वो, वो हिंदुस्तान की नारी है। और क्या नापोगे हद उसकी, क्या नापोगे हद उसकी, वो बेहद है, वो गहरी है, उसको आंख दिखाने वालों, वो लोकतंत्र की प्रहरी है। और इसी भाव के साथ कांग्रेस पार्टी ने हमेशा से महिला सम्मान, समानता, सुरक्षा और सशक्तिकरण की लड़ाई लड़ी है, उस पर मैं आती हूँ। लेकिन सबसे पहली बात जो मुझे लगता है आज कहनी चाहिए वो ये बात है कि इस देश की महिलाएं, भारत की बेटियां, हिंदुस्तान की आधी आबादी बहुत ही उम्मीद के साथ एकटक देख रही थी संसद के विशेष सत्र को, स्पेशल सेशन को, इस उम्मीद के साथ कि जो अधिकार, जो न्याय, जो इंसाफ मोदी जी नौ साल से टाल रहे हैं वो अंततः शायद अब मिल जाएगा। लेकिन जनगणना और परिसीमन की दो शर्तें लगाकर मोदी जी ने दो हज़ार उनतालीस तक के लिए महिला आरक्षण को टाल दिया। और मुझे लगता है कि इसी के साथ देश की आधी आबादी की उम्मीद को हताशा में, आशा को निराशा में बदलने का काम किया है और महिलाओं के विश्वास के साथ घात किया है। और ऐसा मैं इसलिए कह रही हूं कि संसद के सदन में खड़े होकर और भी ऐसे बहुत से वादे किए गए थे। आज ये कहा जा रहा है कि उनतालीस में लागू होगा। जैसे कि ये कहा था कि 2022 तक किसानों की आय दुगनी हो जाएगी, जैसे कहा था कि 15 लाख सबकी जेब में आ जाएँगे, जैसे कहा था कि दो करोड़ रोजगार नौकरी हर साल मिलेगी, जैसे कहा था कि बुलेट ट्रेन चलने लगेगी, जैसे कहा था कि 40 रुपए का पेट्रोल और डीजल हो जाएगा, और जैसे कहा था कि रुपया और डॉलर समान हो जाएगा। तो केवल एक चुनावी जुमला, एक फरेब, एक पाखंड, एक झूठ के रूप में महिला आरक्षण बिल को दरकिनार कर दिया गया है। और मैं तो हमेशा कहती हूँ कि मोदी रीति सदा चली आई, जो कह जाएँ वो कभी ना निभाई। मोदी रीति सदा चली आई, जो कह जाएँ वो कभी ना निभाई। और इसके ठीक विपरीत अब मैं बताना चाहती हूँ, ये बात 2010 से नहीं शुरू हुई जब यूपीए ने राज्यसभा में महिला आरक्षण का बिल पारित किया। ये बात सन 1931 से शुरू हुई। कराची अधिवेशन था, गांधी और नेहरू ने मिलकर एक रेजोल्यूशन पास किया जो दुनिया में पहली बार हुआ कि देश की आजादी के साथ साथ पुरुष के साथ महिला खड़ी होगी, समान मताधिकार दोनों को मिलेगा, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। आप अमेरिका की बात करें, आप फ्रांस की बात करें, आप लंदन की बात करें, दशकों तक महिलाओं को यातना झेलनी पड़ी, प्रताड़ना झेलनी पड़ी, जेल की हवा खानी पड़ी, सिर्फ एक वोट के अधिकार के लिए। और हमारे देश के निर्माताओं ने यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज इस देश को दिया। वो पंडित नेहरू की सोच थी, वो गांधी जी की सोच थी। थोड़ा और आगे चलते हैं, अब आरक्षण की बात शुरू करते हैं। उन्नीस सौ नवासी राजीव जी ने कहा, I am young and I have a dream, मैं नौजवान हूं और मेरा एक सपना है। और उस सपने का एक बहुत बड़ा हिस्सा था कि पुरुष और महिला कंधे से कदम, कंधा कदम से कदम और आवाज से आवाज मिलाकर साथ में चल सकें। तैंतीस प्रतिशत आरक्षण निकाय के चुनाव में, पंचायत के चुनाव में, यह सपना था राजीव जी का। लोकसभा में पास किया हमने, राज्यसभा में सात वोट से हारे। और मैं बताना चाहती हूं कि उन सात वोट में से चार वोट किसके थे? स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, राम जेठमलानी और यशवंत सिंह। सात में से चार वोट इन लोगों के थे जिनके कारण महिला आरक्षण बिल जो है वो धराशाही हो गया और सच्चाई में तब्दील नहीं हो पाया। तो कहते हैं ना, पूत के पांव पालने में दिख जाते हैं। महिलाओं को लेकर नीति नियत संघ की, भाजपा की क्या है, ये बहुत पहले से प्रदर्शित हो रही है। और वो इसलिए भी क्योंकि जनक तो संघ ही है ना, महिला विरोधी। एक सरसंचालक महिला ना बनी और मैं विश्वास के साथ कह सकती हूँ कभी बनेगी भी नहीं। और आगे आते हैं, उन्नीस सौ बानवे में कांग्रेस की सरकार, सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ, तिहत्तरवा और चौहत्तरवा संवैधानिक संशोधन होता है। तैंतीस प्रतिशत आरक्षण महिलाओं को मिलता है, सच्चाई यथार्थ बनता है, हम क्रियान्वित करके दिखाते हैं। और उसका फल क्या है, आज उसका नतीजा क्या है? तैंतीस प्रतिशत से बढ़कर आज देश में चालीस प्रतिशत महिलाएँ हैं पंचायत और निकाय में जो जीत कर आती हैं। यानी कि आरक्षित सीट पर तो लड़ ही रही हैं और नेतृत्व इतना निखर कर आता है कि वो आगे जाकर जनरल सीट पर भी लड़ती हैं, जीतती हैं। यानी कि और विस्तृत होता जा रहा है निर्णय प्रणाली में उनकी भागीदारी की कहानी जो है। और यह पंद्रह, बहुत गर्व है मुझे ये बात कहते हुए कि पंद्रह लाख से ज़्यादा चुनी हुई महिलाएँ आज निकाय में और पंचायतों में प्रतिनिधित्व करने के लायक बनी हैं, अपने पैरों पर खड़ी हैं। फिर 2010 आता है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, यूपीए की सरकार है। मनमोहन सिंह जी और सोनिया गांधी जी कहते हैं कि यही हम आगे बढ़ाएँगे विधानसभाओं और लोकसभा में भी महिलाओं को चुनकर बैठकर अपनी बात कहने और निर्णय प्रणाली का हिस्सा बनने का मौका मिलेगा। हमारे पास संख्या बल नहीं था लोकसभा में, हम बिल पास नहीं करा पाए, पर राज्यसभा में हुआ। फिर मोदी जी आ जाते हैं सत्ता में, महिलाओं के ऊपर बहुत नारे देते हैं, दावे करते हैं, वादे करते हैं, और होता क्या है? 2016 में सोनिया जी को फिर याद दिलाना पड़ता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन सोनिया जी याद दिलाती हैं कि मोदी जी आपका नारा है मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस, तो मैक्सिमम गवर्नेंस कैसे आएगा? सत्ता के विकेंद्रीकरण से आएगा। सत्ता का विकेंद्रीकरण हो पर महिलाओं की सत्ता में भागीदारी बढ़े तभी मैक्सिमम गवर्नेंस हो सकता है। तो आप क्यों अपना वादा पूरा नहीं कर रहे? 2014 के मैनिफेस्टो में पहले पन्ने पर महिला आरक्षण का वादा मोदी जी ने किया था, लेकिन कोई जवाब नहीं मिलता है। 2017 में चिट्ठी लिखती है सोनिया गांधी जी और कहती हैं कि आप इतना प्रचंड बहुमत आपको जनता ने दिया, क्यों राज्यसभा का बिल तो पास हो गया है, वो जीवित है, सिर्फ लोकसभा में पास करना है, हम बिना शर्त के समर्थन दे रहे हैं, आप क्यों नहीं करना चाहते? वो साल भी चला जाता है। 2018 में राहुल गांधी जी चिट्ठी लिखते हैं, दबाव बनाते हैं और कहते हैं कि आधी आबादी को पूरा हक दीजिए मोदी जी, लेकिन मोदी जी के कानों में सुई नहीं रहेंगे, मोदी जी के कानों में जू नहीं रेंगती। तो आज जो बड़ा प्रश्न मैं पूछना चाहती हूं वो ये है कि अगर पिछले 8-9 साल से महिला आरक्षण पर एक शब्द आपने नहीं बोला, जो आपका खुद चुनावी वादा था, और अब आप एक ऐसा बिल लेकर आए हैं जो कि अगले 16 साल तक क्रियान्वित ही नहीं हो सकता, तो ये विशेष सत्र बुलाने की क्या आवश्यकता थी? ये विशेष सत्र क्यों बुलाया गया और इतनी आपाधापी में एक ऐसा बिल क्यों पास किया गया जो 16 साल बाद के लिए टाल दिया है आपने? इसका केवल एक ही जवाब है, और वो जवाब ये है मेरे मीडिया के प्रेस के साथियों, कि अपनी चुनावी हार को मुंह बाए खड़ा हुआ देखकर देश के 50 प्रतिशत जनसंख्या को लुभाने का काम मोदी जी कर रहे हैं। ये झुंझुना महिलाओं को इसलिए पकड़ाया जा रहा है कि जैसे डूबते को तिनके का सहारा है, वैसे मोदी जी को कहीं ना कहीं महिला आरक्षण का सहारा या महिलाओं का थोड़ा बहुत सहारा मिल जाए तो डूबती नैया शायद पार लग जाएगी। लेकिन जैसा कि कहते हैं कि काट की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, अडानी स्कैम होता है, बीस हजार करोड़ पर सवाल पूछा जाता है, तो आप ये इंडिया और भारत की लड़ाई करने लगते हैं। मतलब अगर भारत माँ को एक नाम से नहीं दूसरे नाम से बुलाया जाएगा तो क्या माँ का महत्व जीवन में कम हो सकता है? मैं माँ को मम्मी कहूँ या माँ को माता जी कहूँ या माँ को मदर कहूँ, क्या फर्क पड़ता है? ये लड़ाई कराना चाहते थे, बैकफायर हो गई। तो आपाधापी में उन्हें लगा कि अब क्या किया जाए क्या ना किया जाए, एक बिल लेकर आ गए। और एक और मैं आपको नुआंस बताती हूँ, यूनियन टेरिटरी जिसमें असेंबली है ऐसी तीन हैं, एक दिल्ली, दिल्ली का नाम तो बिल में मेंशन्ड है, एनसीटी ऑफ दिल्ली, दूसरा पौंडीचेरी, पुडुचेरी। अब पुडुचेरी के बारे में कोई बात ही नहीं है, वहां पर कैसे आप आरक्षण करेंगे, वो तो बिल में आप नाम लिखना ही भूल गए क्योंकि इतनी जल्दबाजी में बनाया। और आपने असेंबली विधानसभा देने का वादा किया है जम्मू कश्मीर को, तो जम्मू कश्मीर का नाम भी आप लिखना भूल गए क्योंकि आपने अफरा तफरी में तुरंत फुरत में ये बिल बना के फ़ायदा लेने के लिए ये काम कर लिया। तो ऐसे बिल को आप पारित करना चाह करना आपने चाहा जिसके जिसका कोई फ़ायदा, त्वरित फ़ायदा महिलाओं को मिलना ही नहीं है। और राहुल जी एक और वाजिब सवाल पूछते हैं, वो कहते हैं कि जनगणना अगर हो तो जाति के आधार पर क्यों ना हो, क्यों हमें पता ना चले कि इस देश में कितने आदिवासी हैं, इस देश में कितना बड़ा पिछड़ा वर्ग है, पिछड़े वर्ग में कितनी जातियां हैं और उन जातियों में कितने लोग हैं, कितनी महिलाएं हैं जो दलित हैं, कितनी महिलाएं हैं जो पिछड़े वर्ग से आती हैं, कितनी महिलाएं हैं जो सवर्ण से आती हैं। क्यों ना अगर आरक्षण दिया जाए तो उन महिलाओं को भी दिया जाए जो कि दोहरी मार का शिकार हैं। एक तो वो महिलाएं हैं तो भी हाशिए पर हैं, और दूसरे वो पिछड़े समाज की महिलाएं हैं तो इसलिए और हाशिए पर हैं। तो जिन पर दोहरी मार पड़ रही है उन महिलाओं को आप भूल गए। जब चुनावी भाषण देना होता है तब तो आप मोदी जी लगातार ये बात बोलते हैं कि अरे मुझे पिछड़ा कह दिया, मुझे फलाना कह दिया, अरे मैं तो पिछड़े वर्ग का हूं इसलिए मुझे ऐसी बातें सुनाई जाती हैं। और जब पिछड़े वर्ग को प्रतिनिधित्व देने की बात आती है तो आपको सांप सूंघ जाता है, मुंह में दही जम जाता है। जब भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी जी निकले थे तो तमाम समूह के लोग उनको मिले जो पिछड़े वर्ग से आते थे, और उन्होंने कहा कि जितनी आबादी उतना हक, आधी आबादी पूरा हक और जितनी आबादी उतना हक।
तो ये कैसे पता चलेगा अगर आप जातिगत गणना ही नहीं करवाना चाहते? लगातार आंकड़ों को छुपाने की कवायद है। आपको याद होगा एक बार बेरोजगारी के आंकड़े भी इसी तरह छुपाए थे सरकार ने। जो 2011 में जातिगत गणना हुई है उसके आंकड़े भी रिलीज नहीं किए सरकार ने। जो इंडिया है, अलायंस जो है, उसका सामूहिक संकल्प भी ये है कि जातिगत गणना हो। और मैं तो कहती हूं कि अगर आप विपक्ष की बात नहीं सुनना चाहते तो अपने नेताओं की बात सुनिए। तीन दिन से उमा भारती जी रोज ये बात कह रही हैं। आज मध्य प्रदेश जा रहे हैं मोदी जी, सुबह सुबह ट्वीट कर दिया उमा भारती जी ने कि भाई जो पिछड़े वर्ग की महिलाएं हैं उनकी तो सुन लीजिए, महामानव हमारी भी सुनिए बात। और उन्हीं के गठबंधन की साथी अनुप्रिया पटेल, वो भी यही बात कह रही हैं। लेकिन मोदी जी अभी तक इस पर कुछ नहीं बोले हैं, चुप्पी साधे बैठे हुए हैं। ये हमारा दूसरा बड़ा प्रश्न है कि आप क्यों नहीं कराना चाहते। और तीसरी बात और बहुत ही मुख्य बात मैं पूछना चाहती हूं, जो महिला सांसद और महिला मंत्री हैं भारतीय जनता पार्टी की, कि क्या वो केवल भाजपा की प्रतिनिधि है या वो इस देश की महिलाओं की भी प्रतिनिधि है? और अगर महिलाओं की प्रतिनिधि है तो कब तक महिलाओं के खिलाफ होते हुए अन्याय पर ऐसे मुंह में दही जमाकर वो बैठी रहेंगी, होंठ सिलकर बैठी रहेंगी? देश में हाथरस होता है, एक महिला मंत्री नहीं बोलती। आठ साल की बच्ची के साथ बलात्कार होता है, कई दिन होता है, मार दिया जाता है कठुआ में, एक मंत्री नहीं बोलती।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.